में यहाँ पर bb batra के जवाब होंगे, सवाल होंगे जनता के। जनता के कुछ सवाल होते हैं सत्ता पक्ष से तो कुछ विपक्ष से भी होते हैं। तो यहाँ पर सवाल जवाब का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए हमारी deputy editor Mumtaz Khan, over to you Mumtaz.
बहुत शुक्रिया बसंत। और अगर यहाँ हॉल में मौजूद जितने भी मौजिज मेहमान हैं, हमारे आदरणीय अतिथि हैं, अगर आप सबकी इजाजत हो तो हम इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाएं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका bb batra जी, आपका बहुत स्वागत है Khabrain Abhi Tak के इस बेहद खास कार्यक्रम विजन दो हज़ार चौबीस में।
Thank you, thank you, बहुत बहुत आपके साउंड गूंज रही है, साउंड सिस्टम ठीक करो,
और जैसे कि आपकी आवाज, okay, please check it out.
आपकी आवाज गूंज रही है,
Okay, क्या क्या मेरी आवाज समझ में आ रही है आप लोगों को?
Slow करो आवाज,
ओके,
स्लो करो।
अभी ठीक है। बत्रा जी, स्वागत है आपका बहुत बहुत हमारे इस खास कार्यक्रम में।
धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद आपका बहुत धन्यवाद।
अभी रोहतक विधानसभा की नुमाइंदगी कर रहे हैं आप, बहुत वक्त से जनता के बीच हैं, जनता की नब्ज को आप जानते हैं बखूबी, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन ऐसा क्या करिश्मा है, ऐसा क्या है कि इस बार आपको लगता है कि दो हज़ार चौबीस में फिर रोहतक की जनता आपको लेकर आए, विधानसभा तक पहुंचाए और कांग्रेस ही ख्वाब देखती है कि विधानसभा का ताज कांग्रेस संभाले?
कांग्रेस की सरकार आएगी, जनता इसका फैसला करेगा। लोग मन बना चुके हैं और कांग्रेस की सत्ता आने के साथ ही चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा मुख्यमंत्री बने।
नहीं, ऐसा क्यों लगता है आपको? क्या वजह है आपके पास, वो क्या बुनियाद है जिसकी बुनियाद पर आप ये दावा कर रहे हैं?
सरकार भ्रष्ट सरकार है, फेलियर सरकार है। इतने लंबे समय में सबसे ज्यादा भ्रष्ट सरकार आई है तो श्री मनोहर लाल खट्टर की सरकार आई है। इससे ज्यादा भ्रष्ट सरकार हरियाणा के अंदर नहीं आ सकती।
और और क्या कमी नजर आती है आपको खट्टर सरकार में?
जहां तक डेवलपमेंट की बात है, ये सरकार बताए कि कौन से डेवलपमेंट के काम किए इसने। इनके पास बजट कितना होता है, इवेंट मैनेजमेंट सरकार है, ना कोई किसी का कंट्रोल है, रिश्वत का बोलबाला है। दो चार ऑफिसर्स को पकड़ के कह दिया कि जीरो टॉलरेंस टुवर्ड्स करप्शन है। बड़ी बड़ी मछलियां हैं, उनको कोई पकड़ता ही नहीं।
तो लेकिन उनके पास तो अपनी दलीलें हैं, खट्टर खट्टर सरकार के पास अपनी दलीलें हैं।
हाँ जी,
जब हुड्डा साहब कहते हैं मेट्रो एक इंच आगे नहीं बढ़ा है तो उनके पास पलवल वाला प्रोजेक्ट होता है बताने के लिए, वो पलवल वाला प्रोजेक्ट बताते हैं।
तो कौन सा प्रोजेक्ट आगे बढ़ा है बताइए आप। आप वादा कहाँ कहाँ पलवल का प्रोजेक्ट कहाँ बढ़ा है?
और उनके पास और बहुत सारी फेहरिस्त है, वो वो कहते हैं कल्पना चावला मेडिकल कॉलेज को हमने यूनिवर्सिटी बना दिया।
पलवल का प्रोजेक्ट तो अभी अभी अब अभी प्लान किया था। इनके जो आप इनका मैनिफेस्टो देख लियो, मैनिफेस्टो देख लो, मैनिफेस्टो देख लो, उसमें मैनिफेस्टो में जो वादे किए हैं वो वादे कहाँ पूरे किए, कहाँ वादे पूरे किए?
भाई आप सबसे गुजारिश है मेरी, बार बार गुजारिश है हमारी कि जिस मकसद के लिए हम ये प्रोग्राम लेकर आए हैं उस मकसद को पूरा होने दीजिए। ये ये जनता के नुमाइंदे हैं यहाँ पर, चाहे किसी भी पार्टी से ताल्लुक रखते हैं। अगर आप ही लोग बात करेंगे तो फिर इनकी बात कैसे वहां तक पहुंचेगी जहां पहुंचनी चाहिए। आप ही लोगों की नुमाइंदगी कर रहे हैं यहाँ पर ये। तो अपनी बात पूरी करें बत्रा साहब, अपनी बात पूरी करें।
हाँ जी,
उनके पास अपनी दलीलें हैं, वो कहते हैं हमने कल्पना चावला मेडिकल कॉलेज को यूनिवर्सिटी बना दिया।
मेडिकल यूनिवर्सिटी किसने बनाया?
वो कहते हैं, खट्टर साहब कहते हैं कल्पना चावला मेडिकल कॉलेज को यूनिवर्सिटी बना दिया कहते हैं।
कौन सी, कहां पर बना? कल्पना चा, चावला कॉलेज की स्थापना जो थी वो हमारे टाइम में हुई, उस टाइम बनी, और ये अब यूनिवर्सिटी उन्होंने पंडित दीनदयाल यूनिवर्सिटी बनाई है उस बात के लिए। और जो श्रेय जाता है हुडा सरकार को उसका श्रेय जाता है, इनको कोई श्रेय नहीं जाता किस बात पे।
अच्छा, एक बड़ा ईमानदार सा सवाल है मेरा आपसे कि इस टाइम हम जिस शख्स से बात कर रहे हैं बीबी बत्रा साहब, क्या वो हुड्डा कांग्रेस का हिस्सा है या कांग्रेस का हिस्सा है, कैसे समझें?
कांग्रेस कांग्रेस एक ही संगठित है और ये पत्रकारिता ने बनाए हुए अलग अलग ग्रुप, ऐसा कोई ग्रुप नहीं है।
तो वो अभी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें एस आर के नाम की टर्म शामिल हुई थी, शैलजा, सुरजेवाला और किरण चौधरी, वो क्या था सर?
एस आर का एस आर की एस आर के नाम एस आर एस एस आर के नाम आपने दिया हुआ है, उन्होंने कोई नाम नहीं दिया।
तो आपको लगता है कि कांग्रेस में कोई गुटबाजी नहीं है?
सभी नहीं है, सभी वरिष्ठ नेता है, सभी का अपना कन्वेंसिंग करने का और कांग्रेस को आगे लगने का उनका उद्देश्य है। इसमें कोई
तो बत्रा साहब, आप इस बात से इनकार कर रहे हैं कि खुद कांग्रेस पार्टी के जो हरियाणा के नेता हैं, जो खुद मैसेज दे रहे हैं लोगों के बीच जाकर कि सब कुछ ठीक नहीं है, सब कुछ अच्छा नहीं है पार्टी के अंदर, प्रे, प्रेस कॉन्फ्रेंस की है तीनों ने मिलकर।
किस किसने कि, किसने कह दिया पार्टी के अंदर अच्छा नहीं है? किसी किसी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की है। आपकी आप, आपकी मिथ्या ये बातें हैं, नहीं खबरें को नहीं जुटा रहा।
आप आप खबरों को झुटला रहे हैं बत्रा साहब।
आप बताइए ना, आप बताइए किसने कहा?
रणदीप सुरजेवाला गाड़ी ड्राइव, मैं बताती हूँ आपको, रणदीप सुरजेवाला गाड़ी ड्राइव करके लेके गए, किरण चौधरी और कुमारी शैलजा उनके साथ थी सर।
सुरजेवाला जी ने सुरजेवाला जी ने कभी कोई गुटबंदी की नहीं, सुरजेवाला जी ने कभी कोई गुटबंदी की बात की हो तो आप बताइए किस बात के लिए। शैलजा ने कभी कोई की हो तो बात हो रही है। और सबसे बात बात है कि लोगों का विवेक है और लोग इस बार इनको बहुत बुरी तरह पटकनी देंगे और हर हालत में यहाँ पर तो ये आठ दस सीटों तक सिमट जाएंगे, उससे फालतू सीटें नहीं आएंगी किसी हालत में।
लेकिन
इसीलिए दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, इससे ज़्यादा भ्रष्ट, इससे ज़्यादा लोगों को तंग करने वाली, इससे ज़्यादा प्रदेश के अंदर खड्डे, सीवरेज और सिस्टम, इससे बुरा कभी नहीं हो सकता जितना इस सरकार के अंदर।
बत्रा साहब, आप इस इस बात से तो इत्तेफाक रखते होंगे, इस बात से तो सहमत होते होंगे कि बंद मुट्ठी लाख की होती है।
नहीं तो मैंने मीटिंग में भी कहा था कि मीटिंग में जो मुट्ठी मजबूत होती है, इकट्ठी होती है, उंगलियां अलग अलग होती हैं, उंगली की ताकत बढ़ जाती है और मुट्ठी की ताकत बड़ी ज़बरदस्त होती है।
लेकिन शैलजा और किरण कहती हैं कि हुड्डा साहब कौन से मैनिफेस्टो की घोषणाएं खुद करते फिरते हैं।
बात है कि सीनियर नेता हैं और सारी कांग्रेस एक है। आप और टॉपिक भी बात कर लीजिए, this is not a topic to speak.
तो आप इनकार कर रहे हैं इस मामले पर बात करने से?
हाँ जी,
आप इनकार कर रहे हैं इस मामले पर बात करने से?
नहीं नहीं गठे आप पूछेंगे तो भाजपा में सबसे ज्यादा आपस में मनमुटाव आपस में बोलते हैं। यहाँ के एम पी क्या बोलते थे इनके भाई एम पी साहब ने क्या बोला, साढ़े तीन सौ करोड़ का घोटाला रोहतक के अंदर आया और किसके ऊपर दोष लगाए, क्या उसका जवाब देंगे इस बात के लिए?
नहीं, जब उनकी बारी आएगी उनसे भी पूछा जाएगा बत्रा साहब। नहीं, उनसे भी पूछा जाएगा, जब वो इस कुर्सी पर बैठेंगे तो उनसे भी पूछा जाएगा।
नहीं। और, और, और नेता बोलते हैं छोटे ऐसे छोटे छोटे मोटे मनमुटाव जो है हर एक पार्टी के अंदर होते हैं।
बत्रा साहब, अगर बत्रा साहब अगर अगर
जीवन में पांच उंगलियां भी कभी बराबर नहीं।
चलिए ठीक है, हम टॉपिक चेंज कर देते हैं, लेकिन अगर कबूतर आंख बंद करके बैठ जाए इसका मतलब ये नहीं है कि बिल्ली को वो नजर नहीं आ रहा है।
ठीक, नहीं नहीं ऐसे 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 है, प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं है। आप भी यहीं पर हैं, ये Khabrain Abhi Tak भी यहीं पर है। दो हज़ार चौबीस के अंदर हुड्डा साहब की सरकार बनेगी और कांग्रेस जो है सत्तर सीटें आएंगी इस बात के लिए।
चलिए ठीक है,
आप भी यहीं आए, लिख लो, कागज पे लिख लो इस बात के लिए।
ठीक है, ये आपका यकीन है, ये आपका दावा भी है, देखते हैं क्या होगा। अभी थोड़ा वक्त बाकी है दो हज़ार चौबीस में, लेकिन आपकी एक ख्वाहिश हम पूरी कर देते हैं, अभी इस टॉपिक को, इस इशू को चेंज कर देते हैं हम। कांग्रेस ने फैसला किया है कि प्रदेश भर में बीजेपी की उन नीतियों के खिलाफ प्रदर्शन करेगी जिससे अवाम परेशान है, बीजेपी के खिलाफ प्रदर्शन करेगी। आपको नहीं लगता कि थोड़े वक्त पहले ये फैसला अगर कांग्रेस पार्टी, उसके कार्यकर्ताओं ने, उसके नेताओं ने ले लिया होता तो वो नहीं होता जो नूह में हुआ?
ऐसे है कि नूह की बात में कौन दोषी है, हाई कोर्ट के सिटिंग जज से इंक्वायरी करा लीजिए, जुडिशियल इंक्वायरी करा लीजिए, हाई कोर्ट की सुप्रीम में इंक्वायरी हो जाएगी, दूध का दूध पानी से पानी से होएगा। ये तो उनका हिडन एजेंडा है इस बात के लिए। ये तो धर्म धार्मिक उन्माद मचा रहे हैं। ये हिंदुत्व की बात ज्यादा करते हैं, हिंदू, हम सब हिंदू हैं, हम हिंदू की बात करते हैं, हिंदुत्व की बात नहीं करते।
नहीं, आप जिस प्रदर्शन की बात कर रहे हैं, जब इतने सारे वीडियोस वायरल हुए और जिनसे ये संभावना थी, ये आशंका थी कि ऐसा कुछ हो सकता है, उनको संजीदगी से लिया होता सर।
वो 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 ऐसे ऐसे के वो वो पोजीशन किसने पहुंचाई? मुख्यमंत्री को दस साल पहले इंटेलिजेंस वो थी। और सबसे बड़ी बात है कि विज साहब कहते हैं कि मेरे को इंटेलिजेंस की पता ही नहीं है, मेरे पास रिपोर्ट नहीं है। कहा कि वो होम मिनिस्टर हैं कि जिनको ये भी नहीं पता कि वहां पर क्या आ रहा है। Everything is being reported to the chief minister and home minister बना दिया उनको उस बात के लिए। Everything is being reported.
आप ये भी जानते होंगे कि आपकी पार्टी के एक विधायक मामन खान का नाम पेश पेश आ रहा है इस पूरे मामले में कि उनके बयान ने उनके बयान ने इस मामले में एक बड़ा रोल अदा किया।
मामन खा मामा ऐसे है, मा, मामन खान जी ने वो स्पीच हाउस के अंदर दी थी, पब्लिक में नहीं दी थी। आपको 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 आपका तो
ठीक है, ठीक है। बत्रा साहब, एक एक और अहम सवाल है मेरा कि जब
जिस बात का ना पता हो नहीं बोला करते।
जब हुड्डा साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी तब उन्होंने एक बार भी मोनू मानेसर पर बात नहीं की, जिसके वायरल वीडियो ने बड़ा रोल अदा किया इस हिंसा में, क्यों नहीं की?
भाई हम तो मोनू सोनू को जानते नहीं, इन्होंने माहौल खराब करके रखा हुआ है।
कोई बजरंगी है, कोई सोनू है, कोई मोनू है, इस प्रदेश को इसका भाईचारा बर्बाद करके रख दिया। उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर जब पार्टीशन के टाइम भी, तब भी मेवातियों को महात्मा गांधी जी ने रोका था, कभी कोई दंगा नहीं हुआ था, आज तक दंगा नहीं हुआ। आज इस मनोहर लाल की सरकार के अंदर दंगा कैसे हो गया?
ठीक है, आप आप इनकार कर रहे हैं, मोनू मानेसर को नहीं जानते, जो जिसके ऊपर दो दो राज्यों में कत्ल के मुकदमे दर्ज हैं, जिस पर पूर्व मुख्यमंत्री हुड्डा ने बात नहीं की।
मैं पूछना चाहता हूँ इस बात। नहीं, जो जहाँ जो जानते हैं, जो जो जानते नहीं, जो जानते हैं उनसे पूछ लीजिए, जो उनके जो नहीं जो उनके नहीं जो उनके ठेकेदार बने हुए उनसे पूछ लो, जो बजरंग दल के ठेकेदार बने हुए पूछ लो, पूछ लो उनसे, हमें क्या दिक्कत है।
वायरल वीडियो इतना हुआ, इतना वायरल हुआ। ठीक है बत्रा साहब, अपनी बात आपसे बात करके या इस पूरे मामले में जो भी प्रतिक्रियाएं सामने आई, अपनी बात को खत्म करेंगे, शुक्रिया भी अदा करेंगे।
हम्म
लेकिन एक बात जो निचोड़ निकलकर सामने आया वो ये कि सियासत में जरूरी है रवादारी समझते हैं, सियासत में जरूरी है रवादारी समझते हैं, वो रोजा तो नहीं रखते मगर इफ्तारी समझते हैं। मैं अपनी एक एक सांस लुटा सकता हूं उसके एक इशारे पर, मैं अपनी एक एक सांस लुटा सकता हूं उसके एक इशारे पर, मगर वो मेरे हर वादे को सरकारी समझते हैं। और वो क्या जानेगा तकलीफ मेरी, वो क्या जानेगा तकलीफ मेरी, गुजरती है जो राधा पर वो गिरधारी समझते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका bb batra साहब यहाँ तशरीफ लाने के लिए।
तो और तो आपने पूछा ही नहीं फिर इतना कुछ तो आपने
नहीं, आप आप जवाब ही नहीं दे रहे बत्रा साहब, आप बत्रा साहब जवाब ही नहीं दे रहे।
इस ये ये रोहतक क्या था, रोहतक का क्या डेवलपमेंट हुआ, कितना कितना यहाँ पर विस्तार हुआ और कितना कितना पांच साल में भ्रष्टाचार हुआ, कोई एलिवेटेड के पैसे खा गया, कोई उसके पैसे खा गया, कोई रेलवे ट्रैक के पैसे खा गया।
बत्रा साहब सबसे बर्निंग इशू इस टाइम, बत्रा साहब एक मिनट, बत्रा साहब एक मिनट, बत्रा साहब, बत्रा साहब इस टाइम इस वक्त लोगों की जिंदगियों से बढ़ के कुछ नहीं है।
आपने पूछा ही नहीं कोई बात, आपने पूछा ही नहीं कहीं पर कोई बात नहीं, किसी कि, कि, किसी बात किसी बात की
सूबे के एक हिस्से में आग लगी हुई है, आप उस पर बात नहीं करना चाहते सर।
ऐसे है मैडम। आर्टिकल इक्कीस अंडर कॉन्स्टिट्यूशन स्टेट का फर्ज बनता है कि सबको राइट टू लाइफ होना चाहिए। मुख्यमंत्री जी कहते हैं इस बात के लिए कि हम सबकी सिक्योरिटी नहीं कर सकते। कैसा मुख्यमंत्री है ये जो ये ऐसे ऐसे बयान देता है इस बात के लिए?
हम्म तो कंडेम कीजिए,
सोचना चाहिए चार बार मुख्यमंत्री को ऐसे बयान देने देने से देने से पहले।
तो कंडेम कीजिए, तो कंडेम कीजिए फिर।
सैनिटेशन सरकार को देनी होती है, सड़कें सरकार को देनी होती है, पानी सरकार को देना होता है, बिजली सरकार, जो सरकार यही बेसिक फैसिलिटी नहीं जाती, इससे फालतू निकम्मी सरकार कभी प्रदेश के अंदर नहीं हो सकती।
ठीक है, तो विपक्ष के तौर पर आपका क्या रोल रहा, कांग्रेस का क्या रोल रहा, बताइए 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 बताइए।
नहीं, मैं बता मैं बता देता मैं बता देना चाहता हूं बता बता देना चाहता हूं रोहतक की डेवलपमेंट हुई, रोहतक फ्लाईओवर्स का सिटी करने लगा, रोहतक यूनिवर्सिटी आई, विजुअल आर्ट्स की यूनिवर्सिटी आई, कनेक्टिविटी कनेक्टिविटी बनी फोर लेन और सिक्स लेन की, और सारे हिंदुस्तान के अंदर पहले चालीस शहरों में रोहतक का नाम आया। उसके बाद उसके बाद जहां तक बताता हूं इस बात के लिए डेवलपमेंट है, और यहाँ पर इतना बुरा हाल था, हद से ज्यादा बुरा हाल था। और जहां तक पैसे की बात करते हैं पैसे की बात करते हैं
भाई आप लोग शांत रहिए प्लीज।
बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ। इतनी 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 तमीज हो ना, वही बात कर रहा हूं।
भाई आप लोग अपनी अपनी सीट पर जाएं प्लीज।
आप मुझसे ये क्या पूछना चाहते हैं?
गुजारिश है आपसे, अपनी सीट पर जाइए, अपनी सीट पर जाइए प्लीज, अपनी सीट पर जाइए सर प्लीज, अपनी सीट पे जाइए। गुजारिश है आपसे, सीट पर जाइए प्लीज। नहीं, आप सबसे बार बार गुजारिश है, हाथ जोड़कर गुजारिश है कि इस प्रोग्राम को शांतिपूर्ण तरीके से पूरा हो।
तो कांग्रेस के विधायक bb batra ने बड़ा बयान दिया है। rohtak conclave के दौरान उन्होंने बीजेपी पर और सत्ता में बैठी गठबंधन सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने सीधे सीधे बात कही कि बीजेपी हिंदुत्व की बात करती है, ये bb batra का कहना है। भूपेंद्र हुड्डा हरियाणा के मुख्यमंत्री बनेंगे, bb batra को ऐसा लगता है, अभी से ये बात कह रहे हैं। बीजेपी सरकार भ्रष्टाचार की सरकार है, ये bb batra ने कहा rohtak conclave में। एक बार फिर से तस्वीरें आपको दिखाते हैं rohtak conclave की।
बेहद खास मंच पर जिसको हमने नाम दिया है विजन दो हज़ार चौबीस, हम विजन दो हज़ार चौबीस की बातें मर्यादा में रहकर करें, अपनी सीमाएं को समझें और ये समझें कि इस देश की रिवायत क्या है, परंपरा क्या है, यहाँ किसी से बात करने का सलीका क्या होता है।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं हुआ करता, ऐसा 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 नहीं हुआ करता, ऐसा नहीं, पीछे बैठो, पीछे बैठो, आप पीछे बैठो ना, ऐसा ऐसा नहीं हुआ करता, ऐसे नहीं हुआ करता, ऐसे नहीं हुआ करता, ऐसे नहीं नहीं, ऐसे नहीं हुआ करता, ऐसे ऐसे नहीं हुआ करता, ऐसे नहीं हुआ, इतना तड़पड़े की जरूरत नहीं है, इतना तड़पड़े।
सर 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 अपील कर।
मित्रों मित्रों हम लोग आराम से सुने, किसी की आलोचना मत करो, ताली बजाना बजाओ, परंतु मैं नहीं निवेदन करूंगा आप पार्टी वालों को, जब मंच पर आपका आ जाए तब उस टाइम जय जय बोल देना। अब ये तरीका गलत है कि जो भी माइक पे आए उसके आप बिना मतलब आके आके शोर मचाओ, ये अच्छा संकेत नहीं है। मैं बत्रा जी इतना कहना चाहता, इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं कहना।
बहुत शुक्रिया ग्रोवर साहब आपका, बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप अगर आप
की तस्वीरें देख रहे थे सीधे। और कांग्रेस के विधायक bb batra ने जिस तरह से यहां पर सरकार पर जुबानी प्रहार किया है और विपक्ष की भूमिका को बताया, इस दौरान आपने ये भी देखा कि किस तरीके से ये देखा गया कि यहाँ पर खूब हंगामा भी हुआ है। एक बार फिर से लिए चलते हैं इस rohtak conclave में, देखिए।
नीतियों से सर, मेरी गुजारिश है आप सबसे, प्लीज शांत हो जाइए।
आवाज भाई नहीं, ये बोल रहे हैं।
ग्रोवर साहब आपकी भी बात नहीं मान रहे। देखिए, आप लोगों से बार बार अपील की जा रही है, लोकतंत्र में आप जो आवाम है ना, उसी की अहमियत होती है और इसी आवाम का वजन होता है। आप लोग बेशक वहां स्टेज के नीचे हैं, ये हमारे खास मेहमान स्टेज के ऊपर हैं, लेकिन जो पलड़ा भारी होता है हमेशा वही झुका हुआ होता है और मुझे उम्मीद है कि इस बात की लाज जरूर रखेंगे आप लोग। बत्रा साहब, मेरा सवाल ये है कि अगर अगर सरकार की पॉलिसी से परेशानी है, आप लोगों को लगता है कि जनता परेशान हुई, सरकार ने कोई ऐसा काम नहीं किया जिसे गिना जा सके, हालांकि हालांकि खट्टर सरकार की तरफ से ये दावा किया जाता है कि इन नौ सालों में एक लाख दस हजार के करीब नौकरियां दी हैं खट्टर सरकार ने हरियाणा में, और हुड्डा सरकार में इनकी तादाद बस साठ से सत्तर हजार के बीच थी। लेकिन विपक्ष के तौर पर आपने ऐसा क्या किया कि लोगों को ये समझ में आए कि खट्टर सरकार नॉन गवर्निंग सरकार है या नॉन परफॉर्मिंग सरकार है, जैसे कि हुड्डा साहब कहते हैं?
एच पी एस सी की वर्किंग क्या है पूछना चाहता हूँ, हरियाणा सबॉर्डिनेट सर्विस सिलेक्शन की वर्किंग क्या है देखना चाहता हूँ, कितने पेपर लीक हुए इस बात के लिए आपको ब, इनको बताना हो इस बात के लिए, आंसर की भी की इनको बताना हो इस बात के लिए, सी ए टी की पॉलिसी और चौथे दिन कोर्ट्स का इंटरफेरेंस आता है, सब कुछ आता है, वो क्यों आता है, किस वजह से आता है। सी ए टी की को क्वैश कर दिया सरकार हाई कोर्ट ने, आज उनको स्टे मिला, उसके बाद कर रहे हैं। कभी परसेंटाइल का झगड़ा डालते हैं, कभी सोशो इकोनॉमिक का झगड़ा डालते हैं। ये ये लगता है कि मदारिस ही बना कर रखी हुई है लोगों की। और युवा, जो युवा होता है, जब पेपर कैंसिल होता है, जो युवा के दिल पे बीतती है उसका आप इमेजिन नहीं कर सकते उस बात के लिए। जो बच्चा तैयार करता है, जो स्टूडेंट तैयार करता है, उसके दिल पर क्या बीतती है कि जो पेपर लीक हो जाता है, इसकी आप नहीं कर सकते। और इन्होंने जो अपॉइंटमेंट की बात है, वादे वादे हैं, इतने वादे करेंगे वो कुछ है। और हर एक अपॉइंटमेंट के अंदर there is a there is a सारा का सारा एच पी एस सी के सेक्रेटरी के दफ्तर से दो करोड़ रुपया मिलना।
आखिरी सवाल, आपको क्यों लगता है कि रोहतक के अवाम का दिल जीता है आपने?
ऐसे है जी। सबसे पहले तो ये कहूँगा इस बात के लिए, चार पाँच दो हज़ार बाईस के अंदर आदरणीय मुख्यमंत्री जी रोहतक आए थे। उन्होंने एक बड़ी रैली जाट कॉलेज के प्रांगण में की थी और उन्होंने अनाउंस किया था कि रोहतक म्युनिसिपल कमेटी को रोहतक की डेवलपमेंट के लिए मैं एक सौ बीस करोड़ रुपए अनाउंस करता हूं। क्या बताएंगे क्या किसी जवाब में बताएंगे कि वो एक सौ बीस करोड़ रुपया कहाँ गया, कहाँ पर खर्च हुआ, किस बात के लिए का? कॉरपोरेशन के <clears throat> mayor on record कहते हैं कि एक चार दो हज़ार बाईस से इकतीस तीन दो हज़ार तेईस तक कॉरपोरेशन में सिर्फ तीन। अब सुना है कि कुछ सड़कों के लिए, कुछ डेवलपमेंट के लिए आगे पैसा आ रहा है, क्योंकि इलेक्शन नजदीक आ रहा है। परिवार पहचान पत्र में लोगों की जो गत बनी है, सब कुछ है, चलो बड़ा लंबा डिस्कशन हो जाएगा। कॉन्स्टिट्यूशनली आल्सो परिवार पहचान पत्र वैलिड नहीं है। एक समय आएगा और सत्ता परिवर्तन होगा, परिवार पहचान पत्र कैंसिल होगा।
बहुत बहुत शुक्रिया बत्रा साहब आपका।
और साथ में आखिरी बात बता, आखिरी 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 साथ में ये कहता हूँ, परिवार प्रॉपर्टी I D में जो लोगों का बुरा हाल है, मैं तो कहता हूँ ऐसे चार पांच प्रोजेक्ट और ले आओ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पता लग जाएगा लोगों को क्या शीशा है, किस हिसाब से क्या है। जिस प्रॉपर्टी पहचान पत्र की करेक्शन करने के लिए मुख्यमंत्री को खुद उसकी इंटरफेरेंस करने की नौबत आ जाए, ऐसी पॉलिसियां क्या करेंगे इस बात के लिए? क्या मुख्यमंत्री का इतना समय है कि हर एक हर एक प्रॉपर्टी I D की करेक्शन को वो वो उसको मॉनिटर करेंगे, किस हिसाब से करेंगे, किसी की कितनी जमीन है, कितनी दिखा दी। यहाँ पर ऐसी ऐसी प्रॉपर्टीज पड़ी हैं जो खाली प्रॉपर्टी बनी है, उन पर I D बना के, बोगस I D बना के उनकी रजिस्ट्रियां हो रही हैं।
ठीक है बत्रा साहब,
भ्रष्टाचार का बो, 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 बोलबाला है यहाँ पर।
सरकार कहती है, सरकार के नुमाइंदे कहते हैं कि खट्टर सरकार ने विपक्ष के पास कोई मुद्दा ही नहीं छोड़ा।
चलो ऐसे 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 मैं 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 रोहतक की डेवलप रोहतक के डेवलपमेंट के नहीं, मैं आखिरी सवाल बस आखिरी दो मिनट में कंक्लूड करूंगा।
विपक्ष कहता है कि दुनिया भर के मुद्दे, हमें इस बातचीत को खत्म करना पड़ेगा। बत्रा साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका बत्रा साहब।
रोहतक की डेवलपमेंट की बात से दो हज़ार उन्नीस की, चलो हमारे मित्र इसके मंत्री थे मंत्री थे वो थे। दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार तेईस के बीच में किसी प्रोजेक्ट की दो लाइन की लेटर की रिकमेंडेशन दिखा सकते हैं कि मैंने रिकमेंड किया कि ये पैसा लगना चाहिए, नहीं लगना चाहिए? आज के दिन में अदर कॉलोनीज के अंदर किराड़ जी बैठे हैं वहां पर, इनकी कॉलोनी के अंदर वहाँ पानी पुनी आया या कुछ है। विपक्ष की एक शक्ति होती है।
ठीक जी,
मेरे विपक्ष के साथी भी यहाँ पर बैठे हैं और साथ में कुछ ऐसे साथी बैठे हैं जो पहले विपक्ष में रहे हैं, विपक्ष में बैठ के भी वो सरकार के खिलाफ बोलते थे।
ठीक है, ठीक है बत्रा साहब,
भूपेंद्र सिंह हुड्डा उस पानी में, उन कॉलोनी में ना जाते, मुख्यमंत्री बत्तीस करोड़ रुपए कभी नहीं देते, कब कभी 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 नहीं।
बत्रा साहब वक्त का तकाजा है, वक्त का तकाजा है बत्रा साहब, इस बातचीत को खत्म करना होगा। बहुत बहुत शुक्रिया बत्रा साहब, आप तशरीफ लेकर आए, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
हाउसिंग बोर्ड ना जाते, चौदह करोड़ रुपए कभी ना मिलते। और उसके बाद मैं क्या कहता हूं, नहीं बात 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 होती है बात होती है कि विधानसभा के अंदर जवाब देना पड़ता है, जवाब जवाब विधानसभा के अंदर देना पड़ता है।
जी, आवाज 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 आवाज, बिल्कुल
और मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री ने जो डिमांड आई तो विधानसभा के अंदर कहा कि मैं इसका
ठीक है बत्रा साहब, बहुत शुक्रिया आपका।
जी। बीबी बत्रा जी,
निदान करूंगा, उसने पैसे दे दिए। के पैसे है क्या?
bb batra जी,
मुख्यमंत्री सभी लोगों के पैसे है क्या?
वक्त का
उसकी पर्सनल प्रॉपर्टी
बहुत बहुत
तकाजा है बत्रा साहब,
है क्या मुख्यमंत्री?
शुक्रिया बेबाकी के साथ सभी सवालों के जवाब देने के लिए।
वक्त की कमी है, शदीद कमी है बत्रा साहब, वक्त की कमी।
और मैं समय की कमी के चलते फिलहाल bb batra जी को सम्मानित करने के लिए मंच पर आमंत्रित करना चाहता हूं मैनेजिंग एडिटर सुंदर सोलंकी जी, हमारे संपादक नासिर कुरैशी जी।
बहुत बहुत शुक्रिया बत्रा साहब आपका। जोरदार तालियां एक बार bb batra साहब के लिए।